नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित उन विभिन्न संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि भूखे पेट शांति की स्थापना नहीं हो सकती है, कथन की समीक्षा करें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वह संबंधित है आज के संपादकीय से। पहले की तरह आज भी तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है Food for peace, इसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और इस संपादकीय को हम इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के साथ जोड़कर देख सकते हैं। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है एक जरूरी कार्य का शुभारंभ, यह संपादकीय लिया गया है दैनिक जागरण से और इस संपादकीय को हम शासन के साथ जोड़कर देख सकते हैं। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है सुरक्षा में सख्ती, इसे लिया गया है जनसत्ता से और इस संपादकीय को हम शासन और सामाजिक मुद्दे के साथ जोड़कर देख सकते हैं। आज हिंदू में एक संपादकीय मौद्रिक नीति समिति की हालिया बैठक में लिए गए निर्णय पर आधारित है। इस विषय पर विस्तार पूर्वक चर्चा 10 अक्टूबर के संपादकीय में की जा चुकी है। अब इन तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व पिछले संपादकीय में जो प्रश्न पूछा गया था, देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि उच्च मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के संदर्भ में निम्न पर विचार करें। पहला रेपो दर, दूसरा री रेपो दर, तीसरा सीआरआर और चौथा एसएलआर। यहां यह जानना महत्वपूर्ण है कि जब मुद्रा स्फीति की दर उच्च होती है तो मुद्रा स्फीति पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए यह आवश्यक है कि पहले की तुलना में बाजार में मुद्रा की पूर्ति में कमी की जाए। तो मुद्रा की पूर्ति में कमी पहले की तुलना में तब संभव है जबकि रेपो दर में वृद्धि की जाए, री रेपो दर में वृद्धि की जाए, सीआरआर में वृद्धि की जाए और एसएलआर में वृद्धि की जाए। तो अब यहां जो सवाल यह है कि उपयुक्त में से किसे कम करने की आवश्यकता है, तो फिर इसमें से किसी को भी कम करने की आवश्यकता नहीं है। तो इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब है ऑप्शन डी, किसी को नहीं। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है food for peace on 2020 peace Nobel. इसका आधार क्या है? इसका आधार है 2020 का शांति नोबेल पुरस्कार।
और 2020 का शांति नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है विश्व खाद्य कार्यक्रम को। विश्व खाद्य कार्यक्रम को जो 2020 का शांति का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, उसका आधार क्या है वो देखें। आधार है कि विश्व खाद्य कार्यक्रम के अंतर्गत भूख के विरुद्ध जो प्रयास किए गए वो काफी महत्वपूर्ण है। दूसरा कि विश्व खाद्य कार्यक्रम का काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा है इस संदर्भ में कि इसने संघर्ष प्रभावित क्षेत्र में शांति स्थापित करने में अपना काफी महत्वपूर्ण योगदान दिया है, क्योंकि इसने एक महत्वपूर्ण कारक की भूमिका निभाई। वह कैसे? वह ऐसे कि जो युद्ध संघर्ष क्षेत्र है, इस युद्ध संघर्ष क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियां लगभग ठप रहती हैं, रोजगार जैसी कोई भी संभावनाएं नहीं रहती हैं, तो लोगों के समक्ष भूखमरी की स्थिति रहती है, गरीबी की स्थिति रहती है। और हमें यह पता है कि गरीबी और भूखमरी व्यक्ति को अपराध की ओर धकेलता है, आतंकवाद की ओर धकेलता है। तो वहां पर भूख एक उपकरण ना बने, एक हथियार ना बने युद्ध में लोगों को शामिल करने के लिए, तो वहां विश्व खाद्य कार्यक्रम ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है भूखमरी को समाप्त करने में, भूखमरी को रोकने में। वहीं बहुपक्षीय सहयोग के द्वारा वैश्विक स्तर पर खाद्य सुरक्षा को स्थापित करने में भी विश्व खाद्य कार्यक्रम की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। मतलब ये कि इन क्षेत्रों में खाद्य सुरक्षा को पुख्ता कर कर, मजबूत कर कर विश्व खाद्य कार्यक्रम ने शांति का एक उपकरण स्थापित किया। और सबसे उल्लेखनीय बात यहां पर यह है कि वैश्विक स्तर पर कोविड 19 महामारी के प्रसार के बाद जो आर्थिक गतिविधि लगभग ठप हो गई, लोगों के रोजगार छिन गए, दैनिक आधार पर आय कमाने वाले जो लोग थे उनकी स्थिति अत्यंत दयनीय हो गई, तो उस स्थिति में कोई भूखा ना रहे, इस दिशा में भी विश्व खाद्य कार्यक्रम ने महत्वपूर्ण कार्य किया। तो इतने अच्छे प्रयासों को देखते हुए, इतने उल्लेखनीय कार्यों को देखते हुए 2020 का शांति नोबेल पुरस्कार दिया गया है विश्व खाद्य कार्यक्रम को। अब जरा एक नजर डालते हैं हम विश्व खाद्य कार्यक्रम पर। विश्व खाद्य कार्यक्रम या संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है। इसकी स्थापना 1961 में की गई, लेकिन उन्नीस ईस्वी में औपचारिक रूप से खाद्य एवं कृषि संगठन और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने तीन वर्षों के लिए प्रयोगात्मक रूप में इसकी शुरुआत की और 1965 ईस्वी से यह निरंतर रूप से कार्य कर रहा है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है रोम में। और विगत छह दशकों से भूख के विरुद्ध यह संस्था उल्लेखनीय कार्य कर रही है।
गृह कलह से पूर्णतः प्रभावित क्षेत्र, युद्ध से पूर्णतः प्रभावित क्षेत्र जैसे यमन, सीरिया, कांगो, नाइजीरिया, दक्षिणी सूडान, वहां पर भूख, भूखमरी को समाप्त करने के लिए विश्व खाद्य कार्यक्रम ने अपना उल्लेखनीय योगदान दिया। इतना ही नहीं, अगर हम भारत की बात करें तो टीपीडीएस मतलब टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और मिड डे मील स्कीम, इस योजना को और इस तरह की योजनाओं को सफल बनाने में भी विश्व खाद्य कार्यक्रम की महत्वपूर्ण भूमिका है। वहीं अगर हम भूखमरी से संबंधित आंकड़ों की बात करें, क्योंकि यहां पर इन आंकड़ों की बात करना काफी जरूरी है, तो वैश्विक स्तर पर हर नौवां व्यक्ति भूखमरी से ग्रसित है। और वैश्विक भूख सूचकांक मतलब ग्लोबल हंगर इंडेक्स के हालिया रिपोर्ट की अगर हम बात करें, जिसे जारी कौन करती है? अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान और दो गैर लाभकारी संस्थान, एक वेल्टर हंगर हाइफ जो जर्मनी में है और दूसरा कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो आयरलैंड में है। तो वैश्विक भूख सूचकांक के हालिया रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो उसके अनुसार वैश्विक स्तर पर भूखमरी से ग्रसित जो व्यक्ति है उसमें पांच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और संभावना तो यह है कि कोविड नाइनटीन इसकी महामारी के बाद बड़ी संख्या में लोग भूखमरी से ग्रसित होंगे। वहीं भूख के स्तर, मतलब ये कि भूख का क्या स्तर है, तो जैसे बेहद खतरनाक स्तर, खतरनाक स्तर और गंभीर स्तर, इसके आधार पर जब देशों का वर्गीकरण किया गया तो इसमें यह पाया गया कि बेहतर खतरनाक स्तर पर मध्य अफ्रीकी गणराज्य है, वहीं खतरनाक स्तर पर जाम्बिया, चाड, यमन और मेडागास्कर जैसे देश हैं। और गंभीर अगर देशों की बात करें तो 43 देशों में भारत भी शामिल है। और भारत की स्थिति देखें तो अफ्रीकी देशों के समकक्ष है। और पोजीशन देखें आप 117 में क्या पोजीशन है, 102। और भारत की तुलना अगर पड़ोसी देशों से करें तो भारत की स्थिति चिंतनीय है। क्यों? देख लें आप यहां पर चीन करें देखिए 25, श्रीलंका 66, बांग्लादेश 88, नेपाल 73, पाकिस्तान 94, म्यांमार 69। तो अब यहां पर यह कि भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें कि भारत में आखिर भूखमरी की स्थिति क्यों है, भारत में आखिर अल्प पोषण कुपोषण की स्थिति क्यों है, तो इसके महत्वपूर्ण कुछ कारक हैं। जैसे देखें, पहली बात तो यह कि जलवायु परिवर्तन। तो जलवायु परिवर्तन के कारण क्या है कि या तो बहुत ज्यादा बारिश हो जाती है जिसके कारण बाढ़ की समस्या होती है, या नहीं तो बारिश एकदम से नहीं होती जिसके सूखा प्रभावित क्षेत्र देखने को मिलते हैं जिससे, तो इन सबका प्रभाव यह होता है कि लोग बड़े पैमाने पर बीमार पड़ते हैं, मतलब बीमारियां फैलती है और खाद्य सुरक्षा संकट में भी वृद्धि होती है। क्यों? क्योंकि ज्यादा बारिश होना या बारिश के ना होने से जो कृषि उत्पादन है वह कृषि उत्पादन बुरे तरीके से प्रभावित होता है। वहीं गरीबी भी एक महत्वपूर्ण कारण है, चाहे वो भूखमरी का हो चाहे वह कुपोषण का हो। क्यों? इसलिए क्योंकि महत्वपूर्ण खाद्यान्नों तक लोगों की पहुंच अत्यंत ही सीमित हो जाती है जब व्यक्ति गरीब होता है। वहीं यहां जो शिक्षा की बात की जा रही है, यह शिक्षा है जागरूकता के संदर्भ में, और भारतीय समाज के खाद्यान्न को चयन करने के मामले में जागरूकता की कमी है। और चयन करने का मतलब यहां पर यह है कि खाद्यान्न सामग्रियों में किन-किन खाद्यान्नों को प्रमुखता दी जाए जो कैलोरी के दृष्टिकोण से काफी उपयुक्त हो, तो इसमें जागरूकता की कमी है। वहीं जनसांख्यिकी कारक भी काफी महत्वपूर्ण है इस भुखमरी कुपोषण के संदर्भ में। लैंगिक आधार पर जो भेदभाव किया जाता है खान-पान में, वह भी एक बहुत बड़ा कारण है, और जातिगत आधार पर जो समाज में भेदभाव है वह भी काफी बड़ा कारण है कुपोषण और भुखमरी का। उसके अलावा क्षेत्रीय असमानता भी एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि हमें यह पता है कि भारत में कुछ जो राज्य हैं वह काफी समृद्ध हैं, जबकि कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर अभी भी गरीबी का स्तर काफी उच्च है। तो यह जो क्षेत्रीय असमानता है, इस क्षेत्रीय असमानता के कारण भी भारत में गरीबी और भुखमरी देखी जाती है। उसके अलावा खाद्यान्न भंडारण के अगर प्रबंधन की बात करें तो वह अपर्याप्त है। हमारे यहाँ रिकॉर्ड तोड़ अन्न का उत्पादन जरूर हो रहा है, खाद्यान्नों का उत्पादन जरूर हो रहा है, लेकिन इसके भंडारण से संबंधित जो अवसंरचना होनी चाहिए वह पर्याप्त मात्रा में मौजूद नहीं है। इसी कारण सालों साल से, मतलब वर्षों से हमारे यहाँ पर खाद्यान्न सड़ रहे हैं, गल रहे हैं और बेकार हो रहे हैं। और उसके अलावा सरकार के द्वारा जो पब्लिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है कि समाज के अंतिम व्यक्ति तक खाद्यान्न की उपलब्धता हो, इसको सुनिश्चित करना। लेकिन क्या है कि इसमें बड़े पैमाने पर जो भ्रष्टाचार है, उस भ्रष्टाचार के कारण खाद्यान्न की पहुंच लक्षित वर्ग तक संभव नहीं हो पाती है, और लक्षित वर्ग तक जब खाद्यान्न की पहुंच नहीं हो पाती है तो फिर उससे गरीबी, भुखमरी और कुपोषण देखा जाता है। तो अब यहां पर निष्कर्ष रूप में यह बात कही जा रही है कि विश्व खाद्य कार्यक्रम को शांति का जो नोबेल पुरस्कार मिला है वह उसे प्रेरित करेगा, या जो उसे सम्मान मिला है वह उसे प्रेरित करेगा। किस बात के लिए? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, मतलब सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। सतत विकास लक्ष्य में सत्रह लक्ष्यों का निर्धारण किया गया है जिसे 2030 तक प्राप्त करना है। और इन सत्रह लक्ष्यों में से जो दूसरा लक्ष्य है वह क्या है? 2030 तक शून्य भूख को प्राप्त करना। अब यहां पर यह है कि 2030 तक वैश्विक स्तर पर शून्य भूख को प्राप्त करने का जो लक्ष्य रखा गया है वह संभव है। वह कब संभव है? वह तब संभव है जब वैश्विक स्तर पर जो हमें देखने को मिल रहा है, विभिन्न भागों में जो सशस्त्र संघर्ष देखने को मिल रहा है, उसका समाधान प्रस्तुत किया जाए।
वहीं ग्लोबल वार्मिंग या जो कार्बन उत्सर्जन है उसको जो अपेक्षित स्तर है वहां तक उसको कम किया जाए। जलवायु घटनाएं मतलब जो क्लाइमेट इवेंट्स हैं उसका जो इफेक्ट है उसका कम से कम प्रभाव कृषि पर पड़े, इसके उपाय अपनाए जाने चाहिए। और ये जितने भी यहां पर समाधान के रूप में बातें की गई है उसमें बहुपक्षीय सहयोग को बढ़ाने की जरूरत है, ताकि जो खाद्य वितरण है वह सम्यक रूप से समाज के हर एक तबके को प्राप्त हो सके, तभी शून्य भूख के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। तो इस प्रकार अपने पहले संपादकीय में हमने क्या देखा? हमने यह देखा कि इस बार का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है और क्यों मिला है, और जिस आधार पर मिला है उस आधार को और कैसे मजबूत किया जाए वैश्विक स्तर पर और भारत के स्तर पर, तो इस पर भी हमने विस्तारपूर्वक चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। हमारा जो दूसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है एक जरूरी कार्य का शुभारंभ है, और इसका आधार क्या है? इसका आधार है स्वामित्व योजना। अब देखें, स्वामित्व योजना के तहत प्रधानमंत्री ने एक लाख प्रॉपर्टी कार्ड्स का वितरण किया। हालांकि यहां पर यह जानना आवश्यक है कि जो प्रॉपर्टी कार्ड्स का वास्तविक वितरण है वो किसके द्वारा की जाएगी? वह की जाएगी राज्य सरकारों के द्वारा। अब ये जो एक लाख प्रॉपर्टी कार्ड्स का वितरण किया गया, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है आवासीय मालिकाना हक प्रदान करना। कहां पर? ग्रामीण क्षेत्रों में। तो जो स्वामित्व योजना है इसे लॉन्च कब किया गया था? इसे लॉन्च किया गया था 24 अप्रैल 2020 को राष्ट्रीय पंचायती दिवस के अवसर पर। और इसका नोडल मंत्रालय कौन सा है? पंचायती राज मंत्रालय। और वहीं राज्य के स्तर पर इसका नोडल विभाग कौन सा है? राजस्व या भूलेख विभाग। और जो सर्वे किए जाएंगे भूमि का, तो सर्वे नोडल एजेंसी कौन सी है? Survey of India. अब स्वामित्व योजना का उद्देश्य क्या है वो देखें तो चार वर्षों में, चार वर्षों का मतलब यहां पर क्या हुआ कि 24 अप्रैल 2020 से मार्च 2024 तक 6 लाख गांव को इसके अंतर्गत शामिल करना है। वहीं देश में 300 CORS की स्थापना करना है। क्या है CORS? तो कंटिन्यूअस ऑपरेटिंग रेफरेंस सिस्टम। ये क्या है? यह एक जियो पोजिशनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके अंतर्गत जो जमीन है या जो आवासीय इलाके हैं व्यक्तिगत रूप से उसको तय किया जाएगा और यह तय करने में सहूलियत होगी। वहीं ड्रोन की तकनीक और CORS, इन दोनों तकनीकों के द्वारा आवासीय भूमि की माप की जाएगी। और ग्रामीण विकास योजना के अंतर्गत जो विभिन्न प्रकार के निर्माण कार्य हैं, प्रगति के कार्य हैं, विकास कार्य हैं, उस, उसमें और कितनी ज्यादा वृद्धि हो तो स्वामित्व योजना के द्वारा उसमें मदद ली जाएगी।
अब यह जो योजना प्रारंभ की गई है इसका क्या लाभ हो सकता है, तो अब जरा इसके लाभों की चर्चा करें। पहली बात तो यहां पर यह है कि भूमि से संबंधित जो लेखा जोखा है उसका कार्य पूर्ण होगा। वह इसलिए क्योंकि अभी तक हमें यह पता है कि खेती योग्य जो जमीन है उस खेती योग्य जमीन से संबंधित जो लेखा जोखा है वो तो पूरा हो चुका है, लेकिन आवासीय संबंधी जो लेखा जोखा है वो अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। तो मतलब यहां पर यह है कि इस योजना के द्वारा जो भूमि संबंधी लेखा जोखा का कार्य पूरा हो जाएगा तो जमीन संबंधी जो विवाद है उस विवाद में कमी आएगी और उससे संबंधी जो कानूनी मामले हैं उसमें भी कमी आएगी। और लोगों को यह जो डर होता है कि उसको उसके घर से निकाल दिया जाएगा, जमीन से निकाल दिया जाएगा, तो यह जो बेदखल करने की आशंका है वह भी कम हो जाएगी। ड्रोन की मदद से जो प्रॉपर्टी, जो नक्शे तैयार किए जाएंगे वो कैसे नक्शे होंगे, वह डिजिटल नक्शा होगा। वहीं जब एक व्यक्ति को मालिकाना हक मिल जाएगा उसके जमीन का, उसके घर का ग्रामीण स्तर पर, तो फिर जमीन को खरीदने और बेचने की जो प्रक्रिया होगी वह तेज हो जाएगी और यह संभव हो पाएगा। उसके अलावा एक व्यक्ति अपने उसी जमीन दस्तावेज के आधार पर कर्ज प्राप्त कर सकेंगे। साथ ही साथ पंचायत के स्तर पर जो टैक्स व्यवस्था है उसमें भी सुधार होगी। और इन सारी चीजों से फायदा यह होगा कि ग्रामीण भारतीय स्तर पर जो वित्तीय स्थिरता है वो प्राप्त होगी। ठीक है, क्यों? क्योंकि जमीन बेचने और खरीदने वाली चीज हो जाएगी। एक दूसरी बात यहां पर यह है कि जमीन के आधार पर कर्ज भी ले लेंगे। तीसरी बात यहां पर यह है कि पंचायत स्तर पर जो टैक्स व्यवस्था है उसमें भी सुधार होगा, तो ग्रामीण भारत में क्या देखेंगे, वित्तीय स्थिरता की स्थिति देखी जा सकती है। और प्लानिंग करने में बड़ी आसानी होगी। क्यों? इसलिए क्योंकि सटीक लैंड रिकॉर्ड्स उपलब्ध होगा। और इन सबसे फायदा यह होगा कि ग्राम पंचायत जो है वह विकास योजना को सुचारू रूप से क्रियान्वित कर पाएगी, क्योंकि वह इस योजना की मदद लेगी, क्योंकि इसमें जो प्रॉपर्टी है उसका एक डिजिटल नक्शा होगा और उसके सटीक लैंड रिकॉर्ड्स होंगे। अब निष्कर्ष रूप में यहां पर यह बात कही जा रही है कि यह जो योजना प्रारंभ की गई है उसमें आधुनिक तकनीक का प्रयोग किया गया है, तो सटीकता तो उसमें होगी, लेकिन योजना का जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार पूर्ण रूप से प्रतिबद्ध रहे। तो इस प्रकार हमने अपने इस दूसरे एडिटोरियल में ग्रामीण क्षेत्र में जो मालिकाना हक है जमीन का, मकान का, तो उससे संबंधित जो योजना आई है उस पर हमने विस्तारपूर्वक चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। यह जो हमारा तीसरा संपादकीय आज का, जिसका शीर्षक है सुरक्षा में सख्ती, इसका आधार क्या है? देखें, इसका आधार है महिला दुष्कर्म मामले के संदर्भ में केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को जारी दिशा निर्देश।
अब यहां पर यह उल्लेखनीय है, मतलब इस बात की चर्चा करनी काफी जरूरी है कि इस प्रकार के जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं महिला दुष्कर्म करने के मामले में, तो यौन अपराध के मामले में केंद्रीय गृह मंत्रालय की यह पहली सख्त हिदायत नहीं है। मतलब यह जो दिशा निर्देश जारी किए गए कोई यह पहली बार जारी नहीं की गई है। दिल्ली में निर्भया कांड के बाद महिला सुरक्षा संबंधी कानूनों में बदलाव कर उन्हें काफी कड़ा बनाया गया और ऐसे मामले में पुलिस की जवाबदेही भी सुनिश्चित की गई। मगर स्थिति यह है कि उसके बाद से महिलाओं के प्रति हिंसा और यौन दुर्व्यवहार की घटनाएं कम होने की बजाय लगातार बढ़ती गई हैं और इस बीच ऐसी अनेक घटनाएं हो चुकी हैं जिनमें बलात्कार के बाद पीड़िता की बर्बरता से हत्या कर दी गई है। और उन्हीं कई मामलों में से एक मामला जो अभी हाल में प्रकाश में आया, वह मामला है हाथरस का मामला। हालांकि बहुत सारे ऐसी घटनाएं घटी हुई हैं, लेकिन जो मामला प्रकाश में आया वो कौन सा है? वह है हाथरस का मामला। अब इस हाथरस के मामले में क्या कमियां देखी गई वो देखिए। पहली बात तो ये, जो पीड़िता थी तो उसकी प्राथमिकी को दर्ज करने में देरी की गई, मतलब एफआईआर को दर्ज करने में देरी की गई है। दूसरी बात कि जो बलात्कार की बात जो कही गई तो उसमें जो चिकित्सकीय जांच होनी चाहिए थी उसमें भी देरी की गई। वहीं पीड़िता के बयान को दर्ज करने के लिए जिस प्रकार के विधि सम्मतता की आवश्यकता थी, विधिक प्रक्रिया की आवश्यकता थी, उसका भी उल्लंघन किया गया। इतना ही नहीं, पीड़िता की मृत्यु के बाद उसके शरीर को परिजनों को नहीं सौंपा गया, बल्कि पुलिस के द्वारा खुद उसका दाह संस्कार कर दिया गया। तो यह जो घटना घटी है, इस घटना के बाद लोगों में आक्रोश उपजा और आक्रोश इस स्तर का उपजा, उस आक्रोश को देखते हुए गृह मंत्रालय ने दिशा निर्देश जारी किए हैं राज्यों को। अब जो ये दिशा निर्देश जारी किया गया है, देखिए उसमें क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें हैं। पहली बात कि अपराध के संदर्भ में एफआईआर को दर्ज करना अनिवार्य होगा और यह जो एफआईआर की प्रकृति है वह कैसी है, वह है जीरो एफआईआर। जीरो एफआईआर का मतलब यहां पर क्या है? इसका मतलब यहां पर यह है कि एफआईआर दर्ज करने में यह नहीं देखा जाएगा, खास बलात्कार के मामले में, कि यह घटना किस थाने में घटित हुई है, किस थाने के अंतर्गत घटित हुई है। एक पीड़िता किसी भी थाने में मामले को दर्ज करा सकती है। वहीं आईपीसी की धारा एक सौ छियासठ एसी के अंतर्गत अगर एफआईआर को दर्ज करने में कोई भी अधिकारी आनाकानी करता है या दर्ज नहीं करता है तो उसको सजा हो, इसके भी प्रावधान है। वहीं सीआरपीसी की धारा एक सौ चौसठ ए के अंतर्गत यौन शोषण मामला की सूचना मिलने के 24 घंटे के भीतर जो पीड़िता है, पीड़िता की सहमति से रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर उसकी जांच करेगा। वहीं आगे जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं उसके अनुसार सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर, वन सेवेंटी थ्री, इसके अंतर्गत बलात्कार की जो घटना है उससे संबंधित जो मामले हैं उसके जांच दो महीने के भीतर करवाए जाने के प्रावधान है। वहीं ध्यान दीजिएगा इस पर कि राज्य को यह सलाह दी गई है कि राज्य investigating tracking system for sexual offences इस ऑनलाइन नेटवर्क का इस्तेमाल करें। यह जो ऑनलाइन नेटवर्क है, इस नेटवर्क पर देश भर के दुष्कर्म के आरोपियों और दोषियों की जानकारी होती है और इस नेटवर्क के इस्तेमाल से यह पता चल सकेगा कि आरोपित पहले भी किसी दुष्कर्म के मामले में शामिल तो नहीं है। ऐसी स्थिति में आरोपितों की सजा काफी कड़ी हो सकती है। वहीं bureau of police research and development के द्वारा जो सबूत एकत्रण के लिए जो किट दिया गया है, तो यह जो किट है वो लगभग सभी राज्य सरकारों को उपलब्ध करवाया जा चुका है। तो दिशा निर्देश में यह बात कही जा रही है कि राज्य इस तरह के किट का उपयोग करे सबूत के एकत्रण के लिए। उसके अलावा राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, इस दिशा निर्देश का अनुपालन हो उसको सुनिश्चित करें और उसको सुनिश्चित करने के लिए निर्देश जारी करें। अब निष्कर्ष रूप में यहां पर यह है कि यौन अपराध और हत्या, मतलब महिला से संबंधित यह जो अपराध है, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि हर समुदाय की महिलाएं इससे पीड़ित रहती हैं, इससे पीड़ित हुई हैं। अब यहां पर मामला यह है कि इसमें ज्यादातर किस तबके की महिलाएं पीड़ित हुई हैं, तो जो निचला तबका है, तथाकथित निचला तबका, वो ज्यादा प्रभावित हुई है। और यह देखा गया है कि ग्रामीण स्तरों पर और कस्बाई स्तरों पर जातीय रंजिशों के परिणाम के फलस्वरूप इस प्रकार के यौन अपराध होते हैं। वहीं यह भी देखा गया है कि इन अपराधों के प्रति अगर पुलिस कार्रवाई की बात की जाए तो वह पक्षपातपूर्ण होता है, मतलब यह कि पुलिस पक्षपातपूर्ण रवैया अपनाती है। अब सावधानी इस बात की बरतने की आवश्यकता है कि महिला के प्रति जो अपराध हो रहे हैं उसमें दृष्टिकोण कैसा होना चाहिए। तो दृष्टिकोण इस प्रकार का नहीं होना चाहिए कि किस राज्य में यह घटना घटी है और वहां किस पार्टी की सरकार है। दूसरी बात कि पीड़ित महिला का धर्म या उसकी जाति क्या है, इतना ही नहीं, आरोपी किस धर्म या जाति से आता है, इस दृष्टिकोण को भी शामिल करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि अगर हम सचमुच या वास्तविक रूप में महिला सशक्तिकरण के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं तो महिला के प्रति होने वाले अपराधों को संपूर्णता में देखना अत्यंत ही आवश्यक है।
तो इस प्रकार हमने तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक नजर डाली। अब हम देखते हैं आज का सवाल। सवाल यह रहा कि नोबेल शांति पुरस्कार के संबंध में निम्न पर विचार करें। पहला, विश्व खाद्य कार्यक्रम, दूसरा यूरोपियन यूनियन, तीसरा जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल। उपयुक्त में से नोबेल पुरस्कार मिला है। ऑप्शन ए पहला दूसरा, ऑप्शन बी दूसरा तीसरा, ऑप्शन सी पहला तीसरा और ऑप्शन डी पहला दूसरा और तीसरा। तो कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.